सेव डीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें क्योंकि हम आगे भी ऐसी वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ट्रू कोलर के पारवी में बात करेंगे बहुत ही अच्छा software है बहुत ही useful है इसे बहुत से लोग काम में लेते हैं कॉल answer करने से पहले हमें ये पता चल जाता है कि किसका call आ रहा है नाम भी आ जाता है और कभी कबार उसका photo भी आ जाता है पर बहुत से लोगों को इससे बहुत ही परिशानी होती है क्योंकि उन लोगों का नाम कभी कबार गलत आता है या फिर नाम के आगे या नाम के साथ कुछ ऐसे words लिखे होते हैं जो उन्हें पसंद ना हो और वो उसे change करवाना चाते हैं पर उन्हें ये नहीं पता होता है कि उसे कैसे change किया जाए आज की इस वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि true color में अपना नाम कैसे सही किया जाए और ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि true color कैसे काम करता है और क्यों और किस वज़े से true color में किसी का नाम गलत आता है मेरा नाम है शुएपशेग और आज मैं आप सभी का सेफ डिल्स में स्वागत करता हूँ दोस्तो सबसे पिले हम यह जानने की कोशिश करते हैं कि TrueColor काम कैसे करता है जब भी कोई user TrueColor इंस्ट्रॉल करता है तो TrueColor उस user के सारी phonebook और सारे contacts हो copy करके अपने server पे upload कर देता है उस user के context जो copy हुए है उस पे depend करता है कि उस user ने अपना context किस तरह safe किया है मान लीजिए कि किसी एक नाम के दो या तीन लोग होते हैं तो बहुत से लोग ऐसा करते हैं कि suppose कि कोई एक लंबा है तो उसके नाम के साथ में लिख देते हैं लंबू बता है या नाम के साथ कुछ और आये तो बहुत ही परिशानी होती है और लोगों को यह अच्छा नहीं लगता पर इससे जादा बुरा तो तब लगता है जब नाम के साथ-साथ कोई और फोटो आजाए जो हमें पसंद ना हो जैसे के अगर किसी ने मस्ती मजाग में अपने फोन में किसी नाम के साथ-साथ अगर किसी बंदर का या किसी और चीज़ का फोटो सेफ कर लिया तो ट्रू कॉलर उसे भी कैच कर लेता है और ट्रू कॉलर में उस इंसान के नाम के साथ-साथ फोटो बताता है दोस्तों यही ही आसान है आपको सिर्फ अपने फोन में true caller को install करना होगा install करने के बाद आप true caller से verification कीजिए उसी phone number का जिसमें नाम गलत आ रहा है verification करने के बाद आप वहाँ पर true caller में अपना सही नाम डाल दीजिए और अपना सही photo भी डाल दीजिए अगर आपका photo आपको चेंज करना हो तो अगर आपको आपका photo नहीं डालना है तो उसे blank छोड़ दीजिए कुछ लोग होते हैं जो privacy reason के वज़े से अपना photo दालना पसंद नहीं करते जब आप true caller install करेंगे और installation के बाद verification करके अपना नाम उसमें डाल देंगे तो true caller के servers पे आपके सही phone number के साथ आपका सही नाम update हो जाएगा ज्यादा वक्त नहीं लगता बहुत ही fast update हो जाता है और आपका सही नाम आपके phone number के आगे override हो जाता है क्योंकि पहले जो data उनके पास था वो तो दूसरों के context से लिया वा data था और हो सकता है कि वो गलत था true caller का पता चल जाएगा कि आपने अपना खुद का registration किया है और आप अपना खुद नाम सही बताओगे इसलिए true caller में आपका नाम update हो जाएगा और उसके बात दूसरों को जब phone जाएगा तो उनके true caller में आपका नाम सही बताएगा इसके अलावा एक और तरीका यह है कि आप true caller की website पे चले जाएगे link मैंने नीचे description में दे दिया है आप उस link पे click करके true caller की official website पे जा सकते हैं official website पे जाने के बाद आप login करिए वहाँ पर अपना user ID और password create करके उसके बाद आप वहाँ पर अपने phone number के साथ साथ अपना सही नाम update कर सकते हैं यह तरीका थोड़ा सा slow होता है क्योंकि यह एक manual process है आप जब अपना data submit करेंगे तो true caller के staff में से कोई उसे चेक करेगा और अपने server पे उसे update कर देगा इसके बाद आपका सही नाम true caller में बताया जाएगा पर थोड़ा वक्त लगेगा इसके लाबा एक तीसा तरीका भी है और वो यह है कि आप true caller को एक mail कीजिए और mail में अपना phone number country code के साथ लिखिए और साथी साथ अपना पूरा सही नाम भी लिखिए यह भी एक manual process है true caller का स्टाफ उस mail को चेक करेगा और उसके बाद वो लोग आपके number के against में उनके server पे जो data था उसे change करके आपका सही नाम डाल देंगे तो दोसर अगर true caller में आपका भी नाम गलत आ रहा है या आपके नाम के आगे कोई और ऐसा नाम आ रहा है जो आपको पसंद नहीं हो तो आप अब उसे बड़ी आसानी से change कर सकते हैं या फिर अगर आपके जान पेशान में किसी का नाम ऐसा गलत आ रहा है तो आप उसे बढ़ा सकते हैं कि true caller में अपना नाम कैसे अपडेट किया जाए उमीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे शुक्रिया धन्यवाद तैंक्यू